दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप सभी का EduBagicha पे हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे बिहार स्पेशल को लेकर कि बिहार से रिलेटेड जितनी सारी परीक्षाएं हैं, चाहे वो BPSC प्रधान शिक्षक की हो, प्रधानाध्यापक की हो, सचिवालय सहायक हो या BSSC के किसी भी पोस्ट के लिए हो, यानी बिहार से रिलेटेड जितनी सारी एग्ज़ाम्स हैं उन सब में बिहार से मोस्टली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इस क्वेश्चन को इस सेशन के माध्यम से, ये जो कंटिन्यूअस एक सेशन चलेगा, इस सेशन के माध्यम से हम एक भी प्रश्न छोड़ने वाले नहीं हैं। तो बने रहिए आप EduBagicha के साथ। आइए देखते हैं, सबसे पहले हम बिहार की एक समझ को विकसित करते हैं कि बिहार क्या है। बिहार की भौगोलिक स्थिति देखेंगे, इसके पॉलिटिकल सिनारियो को देखेंगे और भी विभिन्न तथ्यों को देखने वाले हैं। तो देखिए, ये रहा हमारा बिहार का मैप। ये मैप है, तो इस मैप से अगर हम देखें और कल्पना करें तो ये मैप हमको ये बताता है कि बिहार की जो मैप है लगभग आयताकार है। कैसा है? आयताकार है। तो आयताकार मैप को देखेंगे तो इस मैप में ये हो गई इसकी चौड़ाई और ये हो गई इसकी लंबाई। तो कभी-कभी ये भी क्वेश्चन पूछ देता है कि बिहार में उत्तर से दक्षिण की कुल लंबाई कितनी है, बिहार की जो क्षेत्रफल की लंबाई है। तो देखिए 345 किलोमीटर। क्या है? 345 किलोमीटर। इसको याद रखने के लिए हम 3 4 5 किलोमीटर भी याद रख सकते हैं ताकि हम कंफ्यूज ना हो एग्जाम हॉल में। और देखते हैं इसकी चौड़, इसकी ये लंबाई की बात करें, अगर उत्तर से, मतलब पूरब से पश्चिम की तरफ की जो लंबाई है उसकी लंबाई है चार सौ तिरासी किलोमीटर। और एक बात ध्यान रखिएगा, चार सौ तिरासी एक और इम्पोर्टेंट डेट है बिहार से रिलेटेड, और वो है गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण तिथि। यानी इसी तिथि को चार सौ तिरासी बीसी यानी ईसा पूर्व में गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था, यानी उनके प्राण निकल गए थे। चलिए अब देखते हैं कि ये बिहार का उत्तर दिशा है और उत्तर में है नेपाल, ठीक है। इसके पूरब की बात, बात करें तो पश्चिम बंगाल, और इसकी दक्षिण की बात की जाए तो यहाँ है झारखंड, और पश्चिम में है उत्तर प्रदेश, यूपी। अब देखते हैं कि इस तरह से बिहार तीन तरफ से अपने पड़ोसी राज्यों से सीमा लगता है बिहार का, जबकि एक तरफ से यानी उत्तर से पड़ोसी देश से इसकी सीमा लगती है, ठीक है। अब इसके भौगोलिक स्थिति को जानने के लिए हमको सबसे पहले एक ग्लोब की परिकल्पना करनी होगी। तो आइए देखते हैं। माना कि ये एक ग्लोब है, ठीक है। तो इस ग्लोब में ये वाली जो रेखा होती है इसे हम लोग कहते हैं देशांतर रेखा। ये रेखाएं जो होती है उसको हम लोग देशांतर रेखाएं कहते हैं, और ये वाली रे-, रेखा जो होती है इसको हम लोग अक्षांश रेखा कहते हैं।
तो चलिए, ये अक्षांश और देशांतर की बात हो गई। अब देखते हैं कि अगर ये जीरो डिग्री देशांतर है, जीरो डिग्री देशांतर है तो इधर होगी पूर्वी देशांतर, पूर्वी देशांतर, और इसके जस्ट अपोजिट होगा क्या, पश्चिमी देशांतर होगा ना। अब ये जो अक्षांश रेखाएं हैं तो यहाँ अगर जीरो मानते हैं तो ये उत्तरी अक्षांश होगी और नीचे दक्षिणी अक्षांश होगी, ठीक है। अब देखिए, अब इसकी परिकल्पना अगर हम ग्लोब में करते हैं तो बिहार को समझने के लिए हमें भारत को समझना होगा कि भारत की स्थिति ग्लोब में कहाँ है। तो आइए देखते हैं, भारत की स्थिति हमारी ग्लोब में यहाँ पे स्थित है, यानी यहाँ हमारा भारत है। चलिए, तो अगर इस फील्ड में हमारा भारत है तो ये जरा देखिए कि यहाँ से ये सब पूर्वी देशांतर हुआ, तो ये पूर्वी देशांतर और उत्तरी अक्षांश, पूर्वी देशांतर और उत्तरी अक्षांश में स्थित है। कहाँ है? पूर्वी देशांतर और उत्तरी अक्षांश में स्थित है। तो जब भारत यहाँ स्थित है तो भारत में ही बिहार स्थित है, यानी बिहार की भी भौगोलिक स्थिति अगर देखी जाए तो पूर्वी देशांतर और उत्तरी अक्षांश में स्थित है। अब देखिए, इसके अक्षांशीय विस्तार और देशांतरीय विस्तार को हम लोग देखते हैं। तो देशांतर रेखा चूंकि ऐसे वाला रेखा है तो यहाँ इसकी देशांतर विस्तार अगर देखा जाए तो इधर से लेकर और यहाँ तक इसकी देशांतरीय विस्तार होगी। जबकि बात करें अक्षांशीय विस्तार की तो अक्षांशीय विस्तार इसके नीचे से लेकर और इसके यहाँ तक अक्षांशीय विस्तार होगी। अब देखिए, इसके कुछ वैल्यूज हैं कि अक्षांशीय विस्तार कितने हैं बिहार के और देशांतरीय विस्तार कितने हैं। आइए देखते हैं। अक्षांशीय विस्तार है 24 डिग्री 20 मिनट और 10 सेकेंड। ये जो आ, साइन आप लोग देख रहे हैं, ये ये मिनट को कहेंगे या इसको डबल कर दे तो ये सेकेंड का साइन हो गया। डिग्री तो आप लोग समझ समझ ही रहे हैं। देखिए, तो अब देखिए इसके अक्षांशीय विस्तार जो है 24 डिग्री 20 मिनट 10 सेकेंड से लेकर 27 डिग्री 31 सेकेंड और 31 मिनट और 15 सेकेंड तक के बीच है। ठीक है, अगर मानते हैं कि पूरी वैल्यू याद नहीं भी है तो डिग्री वाला वैल्यू हमेशा याद रखना है। 24 डिग्री से लेकर और 27 डिग्री अक्षांशीय विस्तार है, जबकि देशांतरीय विस्तार इसकी तिरासी डिग्री 19 मिनट 50 सेकंड से लेकर 88 डिग्री 17 मिनट और 40 सेकंड तक है। ठीक है, यानी देशांतरीय विस्तार तिरासी से लेकर और 88 डिग्री के बीच है, जबकि अक्षांशीय विस्तार इसका 24 डिग्री से लेकर 27 डिग्री तक है। ठीक है, तो इसको हम लोग समझ गए। एक भारत के दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो भारत के ये पूर्वोत्तर राज्य हैं। बिहार जो है भारत का एक पूर्वोत्तर राज्य है।
एक पूर्वोत्तर राज्य है। ठीक है, अब देखते हैं कि चलिए पूर्वोत्तर राज्य तो है, इसका नाम बिहार क्यों पड़ा। बहुत बार क्वेश्चन ये भी पूछता है कि बिहार का नाम बिहार क्यों पड़ा, तो समझिए कि बिहार में बौद्ध भिक्षुओं की अधिकता होने के कारण, बौद्ध भिक्षुओं की अधिकता होने के कारण इसका नाम बिहार पड़ गया। बौद्ध भिक्षुए भिक्षुओं की अधिकता। और ये वो सदी क्या थी, लगभग ग्यारहवीं से बारहवीं सदी की बात है, यानी ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी जो थी उसी समय की बात है जब बिहार में बौद्ध भिक्षुओं की संख्या अपने चरम सीमा पर थी और उसी को देखते हुए इस राज्य का नाम बिहार पड़ गया। ठीक है, अब बिहार नाम से अब आगे देखते हैं कि बिहार का ये क्या शुरू से बिहार इतना ही था? नहीं, बिहार जो था वो बंगाल, उड़ीसा समेत एक विस्तृत राज्य था। ठीक है, और उसकी परिकल्पना अगर हम लोग देखें तो 1911 में एक दिल्ली दरबार की घटना हुई थी। 1911 में दिल्ली दरबार की घटना हुई थी, जिसके फलस्वरूप 1912 में 1 अप्रैल 1912 को पृथक बंगाल का निर्माण हुआ। यानी कि एक अप्रैल, 1 अप्रैल 1912 ईस्वी में बिहार को बंगाल से अलग किया गया। ये बंगाल का क्षेत्र जो यहाँ है, वो रहता है, ये बंगाल को बिहार से अलग कर दिया गया। और उस समय 1912 में बिहार, झारखंड और उड़ीसा समेत एक अलग राज्य था, जबकि बंगाल एक पृथक राज्य बन गया। ठीक है, और यही घटना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको याद रखना है। फिर अगला 1936 में, 1936 में इस बिहार से इस उड़ीसा वाले भाग को अलग कर दिया गया। ठीक है, 1936 में उड़ीसा वाले भाग को अलग कर दिया गया। और तत्पश्चात एक और डेट और बहुत इंपॉर्टेंट डेट होता है 15 नवंबर और 2000। 15 नवंबर 2000 की घटना, जब बिहार को उसके जो खनिज संपदा वाले राज्य थे, खनिज संपदा वाले हिस्से थे, उसको काटकर एक नए राज्य झारखंड के रूप में विकसित किया गया। और तत्पश्चात बिहार जो है अपने पूर्ण स्व मतलब स्वरूप में, पूर्ण स्वरूप में 15 नवंबर 2000 ईस्वी के में आता है। तो क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है कि बिहार अपने पूर्ण स्वरूप में कब आता है, तो 15 नवंबर 2000 ईस्वी में आता है। 15 नवंबर 2000 ईस्वी में बिहार अपने पूर्ण स्वरूप में आता है। अब देखिए, हम लोग बिहार दिवस मनाते हैं जी, तो बिहार दिवस कब मनाते हैं याद रखिएगा, वो भी एक इम्पोर्टेंट डेट है। 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है।
22 मार्च को क्या मनाया जाता है? बिहार दिवस मनाया जाता है। चूँकि इसी आते हैं, इसी तिथि को बिहार का एक अधिसूचना जारी की गई थी कि बिहार राज्य के गठन किया जाए, ठीक है। इस, इसी के उपलक्ष्य में हम लोग 22 मार्च को क्या करते हैं, बिहार दिवस मनाते हैं। और ये, ये ट्रेंड हमको लगता है कि नीतीश गवर्नमेंट में ही ये बहुत तेज़ी से चली। उससे पहले बिहार दिवस कभी उतना मतलब बड़े पैमाने पर नहीं मनाया जाता था। चलिए आइए देखते हैं बिहार की कुल क्षेत्रफल की अगर बात की जाए, इसके टोटल क्षेत्रफल का, तो ये क्षेत्रफल है चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर बिहार की कुल क्षेत्रफल है, जो कि भारत का तेरहवां सबसे बड़ा राज्य है। ये बिहार की स्थिति उस समय बारहवां सबसे बड़ी राज्य थी, लेकिन जैसे ही तेलंगाना एक राज्य बना तो तेलंगाना बिहार के क्षेत्रफल से बड़ा राज्य हुआ और बिहार की संख्या घटते हुए तेरहवां सबसे बड़ा राज्य बन चुका है। चलिए अब देखेंगे इसके कुछ प्रशासनिक स्ट्रक्चर के बारे में। अगर देखें तो प्रशासनिक स्ट्रक्चर में सबसे पहले हमको पता होनी चाहिए कि बिहार में कुल नौ प्रमंडल हैं, ठीक है। और ये नौ प्रमंडल कौन-कौन से हैं इसके नाम याद रखिएगा, क्योंकि ऑप्शन में दे देगा कि बिहार के निम्नलिखित में से कौन-कौन से प्रमंडल हैं, तो सभी प्रमंडल के नाम याद रहेंगे तब हम आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। देखिए नौ प्रमंडल है बिहार में, कौन-कौन? पटना, तिरहुत, सारण, दरभंगा, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर और मगध। मगध गया के क्षेत्र को बोलते हैं, इसलिए गया भी बोला जा सकता है, मगध भी बोला जा सकता है। तो इस तरह से नौ प्रमंडल हुए, पटना, तिरहुत, सारण, दरभंगा, पूर्णिया, भागलपुर, मुंगेर और मगध यानी कि गया। बात करें अनुमंडलों की तो पूरे बिहार में लगभग 101 अनुमंडल हैं। कितने अनुमंडल हैं? 101 अनुमंडल हैं। जबकि जिलों की बात की जाए तो 38 जिला है। बिहार 38 जिला का एक राज्य है, जिसमें सबसे अंतिम जिला जो है वो अरवल जिला है, जो कि जहानाबाद के पास में है, पटना के दक्षिण दिशा में। यानी अरवल डिस्ट्रिक्ट बिहार का सबसे अंतिम जिला बना है और अरवल को जिले के रूप में लेते हुए बिहार में जिलों की कुल संख्या 38 हो गई है। चलिए अब प्रखंडों की संख्या अगर देखा जाए तो प्रखंड हमारे बिहार में टोटल 543 प्रखंड हैं, 543 प्रखंड। एक बात आप लोग गौर कीजिएगा, हम लोग बिहार की उत्तर से दक्षिण में डिस्टेंस देखे थे तीन चार पाँच किलोमीटर। देखिए तीन चार और पाँच किलोमीटर। अब इसको अगर हम पलट दें, पाँच चार तीन अगर कर दें तो 543 बनता है। तो इस तरह से पाँच चार तीन यानी कि प्रखंडों की संख्या हमें इस डिस्टेंस की जो वैल्यू है उससे निकल जाती है। 543 प्रखंड और उसको पलट दें तो तीन चार पाँच किलोमीटर उत्तर से दक्षिण की दूरी, ठीक है। अब बिहार के कुछ राजकीय पशु पक्षी फूल मछली वगैरह बनाए गए हैं, उसके बारे में हम लोग देखते हैं। तो बिहार के राजकीय पशु के रूप में बैल को चुना गया है, बैल को। जबकि पक्षी की बात करें तो पक्षी को गौरैया को माना गया है। गौरैया बिहार की राजकीय पक्षी है, जबकि पहले फाख्ता हुआ करता था, रीछ वगैरह का नाम सुने हो होंगे, लेकिन अब ये राजकीय पशु बैल हुआ, राजकीय पक्षी गौरैया हुआ। बात करें फूल की तो बिहार की राजकीय फूल जो है वो है गेंदा, गेंदा का फूल, ठीक है। और मछली की बात करें तो बिहार की राजकीय मछली कौन सी है? मांगुर मछली, देखे होंगे आप लोग मांगुर मछली। और इसके एक और है वृक्ष की अगर बात की जाए, राजकीय वृक्ष, तो राजकीय वृक्ष क्या है बिहार का? पीपल, पीपल है बिहार का राजकीय वृक्ष, ठीक है। अब ये चीज़ को हमेशा याद रखना होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन आ सकता है कि बिहार के राजकीय पशु कौन सा है, राजकीय पक्षी कौन सा है, फूल कौन सा है, राजकीय मछली कौन सा है और ये वृक्ष कौन सा है, ठीक है। अब बिहार की राजभाषा के पर अगर चर्चा की जाए तो संविधान के अनुच्छेद 343 के अंतर्गत राजभाषा को रखा गया है और उसमें प्रत्येक राज्य को यह छूट दी गई है कि आप अपने सुविधा अनुसार अपनी राज्य भाषा को स्वीकृत कर सकते हैं। इसके उपलक्ष्य में बिहार में दो राज्य भाषाओं की वर्णन की गई है। पहला राजभाषा हिंदी को माना जाता है, जबकि दूसरा राजभाषा माना जाता है उर्दू को। पहला राजभाषा हिंदी और दूसरा राजभाषा उर्दू। तो बिहार में इस तरह से दो राजभाषाओं की वर्णन की गई है, पहला हिंदी और दूसरा उर्दू। अब देखते हैं बिहार से रिलेटेड कुछ अन्य टॉपिक, जैसे कि क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला कौन सा है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार का सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण है। जो बेतिया है, बेतिया पश्चिमी चंपारण, वो बिहार का सबसे बड़ा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से। ये बात याद रखना चाहिए कि क्षेत्रफल की दृष्टि से, न कि जनसंख्या की दृष्टि से। बात करें अगर जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला तो वो हो जाएगा पटना जिला, ठीक है। तो चलिए, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण और सबसे छोटा जिला शिवहर। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला शिवहर है। अब देखिए, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पटना और जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटा जिला शेखपुरा होता है। तो हो गया, जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पटना, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण, जनसंख्या की दृष्टि से छोटा जिला शेखपुरा और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला शिवहर, ठीक है, क्लियर हो गया। अब इसके कुछ पॉलिटिकल सिनारियो को देखते हैं, पॉलिटिकल स्ट्रक्चर को देखेंगे तो बिहार में द्विसदनात्मक राज्य व्यवस्था है। अब द्विसदनात्मक या द्विसदनीय राज्य व्यवस्था क्या कहलाती है, यानी वैसी राज्य व्यवस्था जहां पे विधान परिषद और विधानसभा दोनों की व्यवस्था हो, वैसे राज्यों की विधान पर विधानमंडल को हम लोग कहेंगे द्विसदनीय राज्य व्यवस्था। तो जैसे बिहार में भी विधानसभा भी है और विधान परिषद भी है। हम बता दें आपको कि अभी तक भारत में कुल सात ऐसे राज्य हैं, केवल सात ही ऐसे राज्य हैं जहां पे विधान परिषद की व्यवस्था है। और वो सात राज्य कौन-कौन से हैं? आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना, उत्तर प्रदेश और उड़ीसा। यही सात राज्य है जहां पे बिहार विधान परिषद की व्यवस्था है, ठीक है। बाकी सभी राज्यों में विधानसभा ही है। तो चलिए लोकसभा की यहाँ सीटों की, की चर्चा करें तो बिहार में लोकसभा की सीटें 40 हैं, जबकि राज्यसभा की सीटें की बात की सीटों की बात की जाए तो वो होती हैं 16, ठीक है। अब देखिए कि विधान बिहार, बिहार में विधानमंडल के अंतर्गत आने वाले विधानसभा की सीटों की बात करें तो 243, और जबकि विधान परिषद की सीटों की बात की जाए तो यहाँ होती है 75 सीटें। यानी कि हम लोग बिहार का मतलब लगभग लगभग एक सामान्य परिचय उसके भौगोलिक दृष्टिकोण से, उसके मतलब पॉलिटिकल दृष्टिकोण से, अन्य भी कुछ इम्पोर्टेंट फैक्ट के तहत हम लोग लगभग लगभग देख चुके हैं। और फिर आगे नेक्स्ट आने वाली वीडियो में बिहार की नदियाँ, बिहार की भूमि, बिहार के उद्योग धंधे, बिहार की खनिज संपदा इत्यादि देखते हुए और बिहार से रिलेटेड जो भी एग्जाम्स है उसके लिए हम अपने आप को पूर्ण तैयार रखेंगे। उम्मीद करते हैं कि ये सेशन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बने रहें EduBagicha के साथ। धन्यवाद।